असाइनमेंट, गृह कार्य। पहला, गैसों का विसरण केवल कूपकीय क्षेत्र में होता है, श्वसन तंत्र के किसी अन्य भाग में नहीं, क्यों? दूसरा PCO2 का ऑक्सीजन के परिवहन में क्या प्रभाव है? तीसरा, पहाड़ पर चढ़ने वाले व्यक्ति की श्वसन प्रक्रिया में क्या प्रभाव पड़ता है? चौथा, ज्वारीय आयतन क्या है? एक स्वस्थ मनुष्य के लिए एक घंटे के ज्वारीय आयतन को आकलित करें।
अब आप तक आपको जो भी बताया गया है श्वसन तंत्र से संबंधित, इससे संबंधित आपके पास जो भी डाउट होंगे आप इस ईमेल एड्रेस पर आप भेज सकते हैं। और साथ में ये असाइनमेंट दिया हुआ है, इस असाइनमेंट को आप पूरा करके भी इस ईमेल पर आप भेज सकते हैं। इसके बाद डाउट क्लास होगी जहां पर आप अपने डाउट्स भी क्लियर कर सकते हैं।